अंडर 19 विश्व कप में भारत ने एक तरफा जीत दर्ज की है। ऐसी जीत जिसकी उम्मीद भारत की जनता को पहले ही थी, लेकिन क्या आप जानते हैं भारत की इस जीत के पीछे कौन से वो खिलाड़ी रहे हैं जिन्होंने भारत को इस मुकाम पर लाकर खड़ा किया है? हमारे साथ यहाँ पर मौजूद हैं वासु वत्स, जो कि अंडर 19 विश्व कप में खेले हैं भारत के लिए, युगांडा के खिलाफ थे, और जानते हैं उनसे कैसे उनका ये सफर रहा, कैसे उनका ये सफर कटा और कैसे भारत को ये जीत मिली। सर, सबसे पहले तो आपको कॉन्ग्रेचुलेशन, आपने भारत को ऐतिहासिक जीत दर्ज करवाई।
Thank you so much.
Sir, जानना चाहेंगे आपसे, देखिए आपकी जर्नी अगर बात करें, क्योंकि दर्शक बहुत जानना चाहते होंगे कि कैसे आप इतनी कम उम्र में भारत को ये जीत दिला पाए, तो सर अपनी जर्नी के बारे में ज़रा बताइए।
सबसे पहले तो मैं एम एम इंटरनेशनल स्कूल में आया था जब मैं 16 साल का था। तब मैंने क्रिकेट अपनी यहीं पे वाई एस सी में स्टार्ट की नेत्रपाल सर के साथ। तभी से सर ने मेरे को बहुत मोटिवेट किया और अच्छी गाइडेंस में प्रैक्टिस कराई बहुत। जो क्रिकेट की बारीकियाँ होती है, जो स्टार्टिंग में इनिशियल चीज़ें होती हैं, वो सर ने बताई, उस पर प्रैक्टिस बहुत अच्छे से कराई। उसके बाद फिर मैं अपने यहाँ का नहीं हूँ, मैं सहारनपुर डिस्ट्रिक्ट का हूँ, तो सर ने मुझे ये बोला कि डिस्ट्रिक्ट से खेलना है अपनी। सर ने उसका भी पूरा सपोर्ट किया और उधर से मेरी एसोसिएशन ने मुझे सपोर्ट किया, उसी से फिर मैं खेला आगे तक।
अक्सर लोगों के दिमाग में ये धारणा बनी रहती है कि अगर यूनिवर्सिटी ज़्यादा अच्छी होगी तो ज़ाहिर तौर पर वो सिर्फ पढ़ाई पर फोकस करेगी, लेकिन इस यूनिवर्सिटी ने कह सकते हैं आपको खेल का मैदान दिया जहां पर आपने तैयारी की और उसके बाद दूसरे देश में जाके भारत का डंका बजाया। तो ऐसे में कितना धन्यवाद आप इस यूनिवर्सिटी को देंगे?
यूनिवर्सिटी को बहुत थैंकफुल हूँ मैं, क्योंकि जब भी किसी भी चीज़ की हमें ज़रूरत पड़ी है सब प्रोवाइड किया गया है। अच्छा ग्राउंड दिया गया है, अच्छी विकटें दी गई, अच्छी मैचेस यहाँ पे दिलाए, जिससे हमें जो कंपटीशन वाले मैच होते हैं उसकी प्रैक्टिस हुई। यूनिवर्सिटी का बहुत बहुत धन्यवाद इस चीज़ के लिए और सर का बहुत thank you है, क्योंकि सर ने बहुत मेहनत की है हम लोगों के साथ। मैं ही नहीं और भी काफ़ी लड़के थे जिनके साथ सर ने बहुत वर्क किया।
जी, और हमारे साथ वासु वत्स के कोच भी मौजूद हैं जो उस समय इन्हें सिखाया करते थे, और उनसे जान लेते हैं कि आपको लगा था कि आपका जो एक स्टूडेंट है, आपका जो खिलाड़ी है, वो इस तरीके से दूसरे देश में जाके डंका बजाएगा?
जी मैम, बिल्कुल लगा था, क्योंकि सबसे पहले जब मैं जर्नी पे आ जाता हूँ यहाँ की MMDU की, तो पहले विशाल जी ने जब ये इनिशिएटिव लिया था यहाँ पे इतना अच्छा ग्राउंड, नेट्स और क्रिकेट हॉस्टल स्टार्ट करने का, तो तभी हमें लग गया था कि हम यहाँ से ना बहुत जल्दी इंटरनेशनल लड़के निकालेंगे। और हमारे लड़कों में बहुत पोटेंशियल था, बहुत डेडिकेटेड थे ग्राउंड पे, वो करते थे। तो उनमें से वासु वत्स एक है और मेरे साथ पहले भी बहुत सारे ट्रेनीज रहे हैं मेरे, जो इंडिया रिप्रेजेंट कर रहे हैं और इंडिया के लिए भी खेल रहे हैं। तो ये तो कभी सोचा ही नहीं था कि कोई नहीं खेलेगा। ये तो डेफिनेट था कि अगर कोई भी बच्चा ईमानदारी से पाँच साल छः साल ग्राउंड पे लगाएगा तो वो अपने स्टेट के लिए, अपने देश के लिए ज़रूर खेलेगा।
बिल्कुल। वासु जी, देश के युवा आपको देख रहे हैं तो देश के युवाओं के लिए आप क्या कहेंगे?
मैं ये कहूँगा कि अपने जिस भी फील्ड में वह वो अपनी ऑनेस्टी से वर्क करें और मेहनत किसी को दिखाने के लिए ना करें, अपने लिए करें, क्योंकि भगवान सब देखता है। और अपना वर्क रखें, अपने अंदर बिलीव रखें, क्योंकि इतनी बड़ी आबादी में अगर सेल्फ बिलीव नहीं होगा तो काम नहीं चलेगा।
बहुत अच्छी बात आपने ये कही है और आजकल ये देखा भी गया है, आजकल के युवाओं में डिप्रेशन का शिकार युवा हो रहे हैं और युवाओं में अपने लिए कोई उम्मीद नहीं है, युवाओं में देखा जाए तो अपने लिए उन पर कोई भरोसा नहीं है। ऐसे में मुझे लगता है कि वासु वत्स जी का ये संदेश आपके लिए बड़ी काम की चीज़ रह सकता है।